आपको फैट बर्न करना है तो आप हार्ड वर्क मत करो, स्मार्ट वर्क करो। ज़्यादातर लोग एज्यूम करते हैं कि cardio fat loss के लिए होता है और weight training muscle gain के लिए होता है। देखा जाए तो ये बात ट्रू है जब आप बात करोगे ट्रेडिशनल steady-state cardio के बारे में और ट्रेडिशनल weight training के बारे में। मगर देखा जाए तो डिफरेंट टेक्निक्स और फॉर्म होते हैं weight training का जिससे आपको बेनिफिट मिलता है वेट लॉस में भी। तो आपको fat loss करना है और कम एफर्ट लगा के और जिम में कम टाइम दे के, तो आप इस वीडियो के लास्ट तक देखें। और मैं आपको इस वीडियो में कुछ सरप्राइजिंग न्यू वे बताऊंगा cardio और weight training के बारे में, जिससे आपको फैट बर्न करने में बहुत अच्छा हेल्प मिलेगा। और एक बात, आप ये सोच रहे होंगे कि मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसा बताऊंगा कि ओवरनाइट आपका fat loss बहुत ज़्यादा हो जाएगा, एक दिन में दो दिन में fat loss हो जाएगा, तो आप गलत हो, ये वीडियो उनके लिए नहीं है जो एक्चुअल में जानना चाहते हैं, नॉलेज गेन करना चाहते हैं कि क्या प्रोसेस है, कैसे क्या होता है, वो लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखें। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं cardio और weight training के बेसिक के बारे में। तो हम लोग cardio मतलब ट्रेडिशनल cardio के बारे में जब भी बात करते हैं तो हम लोग समझते हैं कि treadmill हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया, बाइक हो गया, रोइंग मशीन हो गया या स्टेयर क्लाइंबिंग हो गया, ये सब मशीन को हम लोग यूज़ करते हैं cardio में। और ये सब मशीन को हम लोग कैसे यूज़ करते हैं, हम लोग इसको लो इंटेंसिटी में रखते हैं और लंबे टाइम तक कंटिन्यूसली इस मशीन को यूज़ करते हैं एवरीडे। देखा जाए तो ट्रेडिशनल cardio एक एरोबिक ट्रेनिंग का फॉर्म है। एरोबिक ट्रेनिंग में ऑक्सीजन यूज होता है एनर्जी को क्रिएट करने के लिए जब आप एक्सरसाइज कर रहे हो। सेकेंड, हम लोग बात करते हैं ट्रेडिशनल weight training के बारे में। तो ट्रेडिशनल weight training में हम लोग हैवी वेट लिफ्ट करते हैं एक सर्टेन रैप तक, मतलब हम लोग एक रैप डिसाइड कर लेते हैं कि हम लोगों को आठ या दस रेपिटेशन हैवी वेट को लिफ्ट करना है। तो ये जो ट्रेडिशनल weight training है इसको हम लोग कंसिडर करते हैं एन एरोबिक ट्रेनिंग। तो एरोबिक ट्रेनिंग में मैंने बताया था कि ऑक्सीजन एक्चुअली यूज होता है एनर्जी को क्रिएट करने के लिए, मगर एन एरोबिक में क्या होता है, सिर्फ ऑक्सीजन इनफ नहीं होता है एनर्जी को सप्लाई करने के लिए, तो मसल से ग्लाइकोजन यूज होता है एक्स्ट्रा एनर्जी को सप्लाई करने के लिए। एक जनरल बात करता हूँ कि कैलोरी बर्न होता है ज़्यादा cardio से रेदर देन weight training से, मगर एफर्ट का बात करें तो देखा जाए तो cardio में भी सेम एफर्ट लगता है और weight training में भी सेम एफर्ट लगता है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है कि cardio एक्चुअली में क्या बेस्ट होता है आपके fat loss के लिए या नहीं। हम लोग एक क्लोजर लुक डालते हैं एक बात पे कि बहुत टाइम से ये माना जाता है कि आपको मैक्सिमम fat loss करना है तो आपको फैट बर्निंग जोन में रहना पड़ेगा कंटिन्यूअसली।
और इस फैट बर्निंग जोन में रहने के लिए आपको एरोबिक कार्डियोवास्कुलर एक्टिविटी करना पड़ेगा। ये फैट बर्निंग जोन का मतलब ये होता है कि आपको फैट कैलोरीज बर्न करना पड़ेगा रेदर देन कार्ब्स कैलोरी। और ये पॉसिबल तभी है जब आप 70% मैक्सिमम यूज कर रहे हो अपने हार्ट को, जो हाई इंटेंसिटी वर्कआउट में पॉसिबल नहीं है, जिसे हम लोग एन एरोबिक ट्रेनिंग बोलते हैं। बट बाद में ये जो फैट बर्निंग जोन है इसे एक मिथ माना गया। देखा जाए तो ये प्रूव किया गया कि आप चाहे एरोबिक वर्कआउट कर रहे हो या एन एरोबिक वर्कआउट कर रहे हो, दोनों में ही फैट बर्न होता है। बस इसमें यह है कि आप चाहे एरोबिक वर्कआउट कर रहे हो या एनएरोबिक वर्कआउट कर रहे हो, आपका हार्ट रेट 70% मैक्सिमम तक जाता है तो आप ओवरऑल कैलोरीज बर्न कर रहे हो और आप FAT LOSS कर रहे हो। तो आप हाई इंटेंसिटी वर्कआउट कर रहे हो CARDIO के साथ, जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं, तो आप ओवरऑल कैलोरी भी बर्न कर रहे हो। रिसर्च में देखा गया है कि CARDIO करने से ज़्यादा कैलोरी बर्न होता है compare to weight training. Weight training करने से मसल गेन होता है, मसल बिल्ड होता है, मगर CARDIO करने से मसल बिल्ड या मसल गेन नहीं होता है। और देखा गया कि मसल डायरेक्टली लिंक करता है आपके रेस्टिंग मेटाबॉलिज्म से। इसका मतलब ये हुआ कि जितना आपका मसल मास होगा उतना ही अच्छा आपका रेस्टिंग मेटाबॉलिज्म भी होगा। एक एग्जांपल से समझाता हूं कि मान के चलो एक बंदा है जिसमें मसल मास कम है और वो सिर्फ CARDIO कर रहा है, जिससे वो अच्छा अमाउंट में कैलोरी बर्न कर रहा है, और एक बंदा है जिसमें अच्छा मसल मास है और वो भी same amount of calorie burn कर रहा है अपने weight training से। तो देखा जाए तो जिसमें कम मसल मास है उसका रेस्टिंग मेटाबॉलिज्म वीक है, और जिसमें ज़्यादा मसल मास है उसका रेस्टिंग मेटाबॉलिज्म अच्छा है, क्योंकि जितना ज़्यादा मसल मास उतना अच्छा रेस्टिंग मेटाबॉलिज्म। तो ओवरऑल कैलोरीज बर्निंग का बात करें हम तो जिसमें कम मसल मास है उसका ओवरऑल कैलोरी जो बर्न हो रहा है वो कम हो रहा है, और जिसमें मसल मास ज़्यादा है उसका ओवरऑल कैलोरी ज़्यादा बर्न हो रहा है। एक स्टडी किया गया था एट मंथ का ड्यूक यूनिवर्सिटी में और पब्लिश किया गया था जर्नल ऑफ अप्लाइड फिजियोलॉजी में। ये स्टडी में 119 ओवरवेट वॉलंटियर्स को लिया गया था और इन्हों, इन्हें तीन ग्रुप में बांट दिया गया था, group A, group B, group C. जो ग्रुप ए था उनको एट मंथ के लिए सिर्फ CARDIO कराया गया, और जो ग्रुप बी था उनको एट मंथ के लिए सिर्फ weight training कराया गया, और जो ग्रुप थ्री था उनको दोनों चीज कराया गया, weight training भी कराया गया और CARDIO भी कराया गया। एंड में ये रिजल्ट देखा गया जो ग्रुप ए है जो सिर्फ CARDIO कर रहे थे वो अराउंड फोर पाउंड WEIGHT LOSS किए, और जो ग्रुप बी है जो सिर्फ weight training कर रहे थे वो अराउंड टू पाउंड WEIGHT GAIN किए, मगर वो मसल में WEIGHT GAIN किए। और जो ग्रुप सी है जो weight training भी कर रहे थे और CARDIO भी कर रहे थे, वहां पे सबसे बड़ा डिफरेंस देखा गया, वो लोग FAT LOSS भी किए और मसल भी गेन किए, लीन मसल मास गेन किए।
और इवन वेस्ट का मेजरमेंट भी कम हुआ। तो रिसर्च में ये देखा गया कि आप weight training के साथ cardio को कंबाइन करते हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलता है। एक बात और बता दूं, अमेरिकन काउंसिल ऑन एक्सरसाइज में एक स्टडी कंडक्ट किया गया था और उसमें ये देखा गया कि आप weight training करने के बाद आप cardio करते हो तो आपका बहुत हाई अमाउंट में कैलोरी बर्न होता है, heart rate 12 beat per minute increase हो जाता है। जब आप weight training स्टार्ट में आप करते हो तो आपका बॉडी का ग्लाइकोजन यूज हो जाता है एनर्जी सप्लाई करने में, और बाद में जब आप weight training के बाद आप जब cardio करता है तो आपका फैट यूज होता है आपको एनर्जी को सप्लाई करने के लिए। इसलिए हमेशा मैं सबको बोलता हूँ, जो भी मेरे से एडवाइस लेते हैं मैं उनको हमेशा बोलता हूँ कि आप weight training करने के बाद ही आप cardio करो। तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं देना है cardio में, आपको कोई दो घंटे का cardio नहीं करना है, कोई आपको दो घंटे का सिर्फ वर्कआउट नहीं करना है। आप स्मार्ट वर्कआउट करो। आप ऐसे सिर्फ मेहनत करोगे तो आपको रिजल्ट उतना अच्छा नहीं मिलेगा। आप weight training करो कुछ टाइम के लिए और उसके साथ आप cardio को कंबाइन करो, आपको रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। अब बात करते हैं कुछ ट्रेनिंग स्टाइल के बारे में जो आप कर सकते हो आपके FAT LOSS के लिए और लीन मसल गेन के लिए। तो ऐसे देखा जाए तो बहुत ऐसे ट्रेनिंग स्टाइल है, बहुत टेक्निक्स है जो आप यूज़ कर सकते हो, मगर मेरा जो फेवरेट है जो मैं आपको बताऊंगा आ, उसके बारे में बात करेंगे और एक दो टेक्निक और मैं आपको ऊपर से बता दूंगा जो आप कर सकते हो। जैसे हाई इंटेंसिटी रेजिस्टेंस ट्रेनिंग आप कर सकते हो, उसके बाद मल्टी हिंट ट्रेनिंग कर सकते हो, और लास्ट में जो मेरे लिए मेरा फेवरेट है जो मैं आपको बताने वाला हूँ, डिस्कस करने वाला हूँ, वो है P H A. P H A का मतलब होता है पेरिफेरल हार्ट एक्शन ट्रेनिंग। ये बहुत अच्छा टेक्निक है जो आप यूज़ कर सकते हो आपके गोल के लिए। आपको FAT LOSS करना है और आपको मतलब मसल गेन करना है और अच्छा अमाउंट में कैलोरी बर्न करना है। इसका मतलब ये होता है कि आप अपर बॉडी और लोअर बॉडी को दोनों को कंबाइन करके आपको एक वर्कआउट प्लान करना पड़ेगा। जैसे मैं एग्जांपल में आप बता दूं कि जैसे आप स्क्वाट मार रहे हो तो उसके साथ आप शोल्डर प्रेस मार सकते हो और उसके साथ आप रोइंग मार सकते हो। बैक के लिए जो वर्कआउट हम लोग रोइंग करते हैं वो आप कर सकते हो। तो ये मान के चलो कि एक ग्रुप हो गया, इसको आप चार से पाँच बार आपको इसको रिपीट करना है। नेक्स्ट डे आप कर सकते हो, जैसे आप लंजेस कर सकते हो वर्कआउट, उसके साथ आप आर्म्स का वर्कआउट कर सकते हो। तो इससे क्या होता है कि आप अपर बॉडी और लोअर बॉडी दोनों को कंबाइन करके आप वर्कआउट कर रहे हो। इसके पीछे रीज़न ये है, ये, ये जो टेक्निक है ये मेरा फेवरेट इसलिए है क्योंकि इससे क्या होता है, जो ब्लड फ्लो होता है, जब आप लेग का वर्कआउट कर रहे हो, जब आप स्क्वाट मार रहे हो, तो आपका पूरा जो ब्लड है वो लेग्स में फ्लो कर रहा है। जब आप उसके बाद आप मान के चलो शोल्डर प्रेस कर रहे हो तो आपका जो ब्लड है जो लेग्स में था वो उसको ऑटोमेटिकली अब शोल्डर पे आना है। तो क्या होता है, बहुत ज़्यादा रस हो जाता है जिससे और कैलोरीज बहुत हाई अमाउंट में बर्न होता है।
तो इस हिसाब से आप अपना वर्कआउट प्लान कर सकते हो पीएचए में। तो आपको ऐसे ग्रुप बना लो, group one, group two, group three, group four, group five. जैसे आप वीक में जितने दिन आप वर्कआउट जाते हो, जैसे मान के चलो वीक में फोर डेज जाते हो, तो आप group one, group two, group three, group four ऐसे करके आप आ, फोर ग्रुप बना लो। उसमें वर्कआउट आप प्लान कर लो। जैसे फर्स्ट ग्रुप में आप डाल सकते हो स्क्वाट हो गया, शोल्डर प्रेस हो गया, उसके बाद अपना लैट पुल डाउन हो गया। और एक एक तरीका और है जो आप कर सकते हो वर्कआउट के लिए, मतलब आप चेस्ट का वर्कआउट, बैक का वर्कआउट दोनों को कंबाइन कर सकते हो। बोल सकते हैं कि अलग ग्रुप में आप यूज़ कर सकते हो। जैसे आप चेस्ट के लिए आ, अपना चेस्ट प्रेस कर लिए, बैक के लिए आप डेडलिफ्ट कर लिए, तो ये भी आप कंबाइन कर सकते हो। तो इस हिसाब से आप वर्कआउट करोगे तो बहुत हाई अमाउंट में कैलोरी बर्न होगा, क्योंकि ब्लड फ्लो को रश करना पड़ता है एक जगह से दूसरा जगह जाने के लिए, क्योंकि डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है। तो ये था overall video comparison between cardio and weight training. तो लास्ट में कंक्लूजन ये निकलता है कि अब weight training को cardio के साथ कंबाइन करते हो तो आपको रिजल्ट बहुत अच्छा मिलता है। इसके पीछे बहुत रिसर्च भी किया गया और यही सबसे बेस्ट देखा गया। तो आप कुछ भी ऐसा कुछ गलत कर रहे हो, पहले cardio कर रहे हो फिर weight training कर रहे हो, तो आप कुछ गलत कर रहे हो। आप पहले weight training करो और फिर cardio करो। वार्म अप जो होता है, जब आप जिम एंटर करते हो तो जो वार्म अप होता है, वार्म अप मान के चलो टेन मिनट आप cardio कर रहे हो तो वो cardio में काउंट नहीं होता है, वो वार्म अप में ही काउंट होता है। तो ऐसा मत सोचना कि आप 10 से 15 मिनट आप जिम में एंटर करने के बाद आप cardio कर रहे हो तो वो गलत कर रहे हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप वो वार्म अप कर रहे हो, उसके बाद आप weight training करो, उसके बाद आप एक अच्छा cardio करो। दैट्स ऑल, आज का वीडियो यहाँ पे ख़त्म होता है। Thank you so much, next video में जल्द ही मिलेंगे।